दोस्तों, अगर आप सफ़ेद दाग, वाइट पैचेस और ल्यूकोडर्मा को 100 परसेंट ठीक करना चाहते हैं तो आपको इन आठ चीज़ों को ज़रूर ज़रूर फॉलो करना चाहिए। और अगर आप इन आठ चीज़ों को फॉलो करेंगे तो आपके सफ़ेद दाग अगर बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं तो वो बिल्कुल रुक जाएँगे। और अगर आपके चाहे कितने ही पुराने क्यों ना हो, दस साल, बीस साल, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वो ठीक हो जाएँगे। तो आपको वो आठ चीज़ें में सबसे पहले नंबर की जो बात है, मछली खाकर दूध पीना। तो दोस्तों, बहुत सारे लोग, अगर आप लोग नॉनवेज खाते हैं या अंडा खाते हैं या मटन चिकन खाते हैं तो ज़्यादातर लोगों को आजकल मॉडर्न लाइफ इतनी ज़्यादा है कि जो होटलों में खाना दिया जाता है उसमें घी मिला देते हैं। दोस्तों, घी जो है अगर आप मटन के साथ या अंडों के साथ लेते हैं तो उनको ये समस्या होने के चांसेस हंड्रेड परसेंट होते हैं। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि बहुत सारे लोग खाते हैं, उनको तो नहीं होता। तो दोस्तों, जिनका इम्यूनो सिस्टम कमज़ोर होता है, अब इम्यूनो सिस्टम कमज़ोर होने के आठ पॉइंट होते हैं तो मैं जल्दी से बता देता हूँ। जैसे आपको जल्दी जल्दी से थकावट आना या पूरे शरीर में, बदन में, हफ़्ते में दर्द होना, या आपका सर दर्द होना, या आपका खाना डाइजेशन सही से ना होना, आपका पेट सही से साफ़ ना होना, और आपको हफ़्ते में, एक हफ़्ते में, हफ़्ते के अंदर मतलब सर्दी जुकाम या बुखार आ जाना महीने में जल्दी जल्दी, और आपको कपकपी होना या एकदम से आँखों के आगे अंधेरा छा जाना, बहुत सारी चीज़ें दोस्तों हैं, मैंने कुछ बताया आपको। ये समस्याएँ अगर आपको हैं तो आपका इम्यूनो सिस्टम वीक है और आपको होटलों में या कहीं भी बाहर जब भी कहीं खाना खाते हैं तो आपको इस, इन सब चीज़ों का ध्यान देना है। दोस्तों, अगर आप हेल्दी लाइफ जीना चाहते हैं, हमारे सनातन में हज़ारों वर्ष पहले बहुत सारे सुंदर से नियम बनाए गए थे कि इसके बाद ये नहीं खाना, इसके बाद ये नहीं खाना, दूध के साथ दही नहीं खाना है, दूध के साथ पनीर नहीं खाना है, ये सारी चीज़ें बताई गई। लेकिन इसीलिए हमारी उस समय जो लाइफ का जो जीवन काल था, सौ साल था, अस्सी साल में तो इंसान बूढ़ा होता था, पचास साल तक तो वो बिल्कुल जवान रहता था, पचास साल के बाद उसका धीरे धीरे उसका बुढ़ापा शुरू होता था। लेकिन आजकल आप देख रहे हैं इसकी लाइफ स्टाइल क्या हो चुकी है। तो आपको बिल्कुल भी मछली, मीट, मटन, चिकन, इन सब चीज़ों के साथ आपको बिल्कुल भी दूध या घी का सेवन नहीं करना है, भूल से भी। अगर आपको होटलों में ये चीज़ें देता है, आप उसको मना करिए। पहली बात, आप ऐसी जगह खाएँ मत जहाँ नॉनवेज या इस तरह का मिलता हो। तो आप इस चीज़ का विशेष ध्यान दीजिएगा। ये उन लोगों के लिए है जो लोग हंड्रेड परसेंट ठीक होना चाहते हैं। आप फॉलो करके देखिए, मेरी बात पे विश्वास करिए, हज़ारों लोग फ़ायदा उठा रहे हैं। और ये मैं नहीं बता रहा हूँ, ये हमारा आयुर्वेद, प्राचीन सनातन सभ्यता का ये आयुर्वेद बता रहा है। दोस्तों, इसके बाद दही खाकर दूध पीना। हाँ दोस्तों, आपको कभी भी दही खाकर दूध नहीं पीना है, बिल्कुल भी।
वरना आप, क्योंकि दही में दोस्तों बैक्टीरिया होते हैं, देखते हैं कि दही जब पहले दिन बनता है तो हल्का सा खट्टापन होता है, जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाता है उसमें बैक्टीरिया जो होते हैं वो बढ़ते जाते हैं, तो खट्टेपन की मात्रा बढ़ती चली जाती है। वो बैक्टीरिया आपकी स्किन में जाकर आपको प्रॉब्लम कर देंगे और आपको ये समस्या जो वाइट पैचेस ल्यूकोडर्मा विटिलिगो की समस्या ये बहुत तेज़ी से फैल सकती है आपके बॉडी में। और ख़ासकर आपको शाम को, जिन लोगों को नहीं है या है, शाम को जो लोग दही खा लेते हैं उनको भी ये बीमारी आसानी से हो जाती है। रात को दही खाना वर्जित है, रात को दही खाना ही नहीं चाहिए कभी भी। लेकिन लोग हमारी सनातन सभ्यता को जो भूल चुके हैं मॉडर्न लाइफ के चक्कर में, अपने आप को बहुत ज़्यादा लोग स्मार्ट समझते हैं, लोग सोचते हैं कि हम बहुत हाई फाई हैं, ये सब चलता है। लेकिन इसीलिए दोस्तों आज की लाइफस्टाइल के कारण ही हम कितना परेशान हैं, दुखित हैं, आप सोच नहीं सकते। जिसको ये समस्या हो जाती है उसके लिए कितना मुश्किल होता है जीना। दोस्तों इसके बाद आपको नमक से बनी चीज़ खाकर दूध नहीं पीना। हाँ दोस्तों, आप कैसे नमक के साथ दूध नहीं पीना? आप सोचते होते हैं हम तो कभी नहीं नमक के साथ दूध पीते हैं। दोस्तों जब भी आपके घर में चाय बनती है तो आप क्या करते हैं, नमकीन खाते हैं साथ में, दाल मोठ खा लेते हैं, नमक पारे खा लेते हैं, या नमक से बने पराठे खा लेते हैं, या मूली की पराठे खा लेते हैं। सबसे ज़्यादा जहर है दोस्तों वाइट पैचेस ल्यूकोडर्मा फैलने में, अगर आप मूली के साथ दूध खा लेते हैं। जिस दिन आप मूली की सब्ज़ी खाएं उस दिन दूध का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है। और जो लोग चाय का सेवन करते हैं, पहली बात तो जिनको चाय तो पीनी ही नहीं चाहिए, भारत का कल्चर ही नहीं है, लेकिन जो लोग चाय पीते हैं और चाय के साथ नमकीन पी लेते हैं उन लोगों को बहुत नुकसान करता है। जिन लोगों को सफ़ेद दाग उनको तो चाय पीना ही नहीं है जब तक पूरी तरह ठीक नहीं हो जाते। और जब वो ठीक हो जाए तब क्या पीना है, हमने एक वीडियो बनाया हुंजा टी, जो स्पेशल चाय है, बहुत स्वादिष्ट, बहुत ज़बरदस्त, बहुत टेस्टी। आप जाके उस वीडियो को देखें हमारे चैनल पर, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। उससे आपकी शरीर की लगभग लगभग सभी बीमारियों में ज़बरदस्त इम्यून सिस्टम बूस्ट हो जाएगा, आप बहुत तेज़ी से ठीक हो जाएंगे। तो आपको बिल्कुल भी या कभी भी लो, लोग क्या करते क्या है, खाना खाया, भोजन करने के बाद तुरंत दूध पी लेते हैं। जैसे शाम को खाना खाया और नमक वाला खाने में तो नमक होता ही है, उसके बाद दूध पी लिया एक गिलास। दोस्तों ये आपके शरीर में जहर बना देता है जाके बॉडी में। आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है नमक खाने के बाद दूध। और कभी भी शाम को जो विटिलिगो पेशेंट दूध पी सकते हैं, लेकिन गाय का ही दूध पीजिएगा, क्योंकि वो हल्का होता है, पचने में सुपाच्य होता है, भैंस का नहीं चलेगा किसी भी कीमत पे। देसी गाय का दूध। और उसमें कैसे लेना ये नियम है, आपको खाना खाने के पूरे दो घंटे के बाद पीना है और उसके बाद उसमें हल्दी, आधा चम्मच हल्दी मिलाकर ही पीना है। आपको सफ़ेद दाग बहुत तेज़ी से ठीक करेगा अगर ऐसा करेंगे शाम को। दूध दिन में नहीं लेना, शाम को ही लेना है, इस चीज़ का विशेष ध्यान है। और इसके बाद हम आते हैं, अगला है कि ज़्यादा मीठा खाना।
दोस्तों, और जिन लोगों को जैसे सफ़ेद दाग है, उनको कौन सा नमक खाना है? सेंधा नमक ही खाना है और कोई नमक नहीं लेना है सेंधा के अलावा। ज़्यादा मीठा नहीं खाना। मीठा का मतलब रिफाइंड शुगर जो सफ़ेद चीनी होती है मार्केट में मिलती है, वो नहीं लेनी है भूल से भी। जहर है। उन लोगों के सफ़ेद सफ़ेद दाग उनकी अपेक्षा में जिनको जो लोग शुगर नहीं लेते हैं, चीनी नहीं खाते हैं और जो लोग खाते हैं, उनके सफ़ेद दाग जैसे कहा गया कि छः महीने में ठीक होंगे और जो नहीं ले रहे हैं उनके सफ़ेद दाग दो महीने के अंदर ही ठीक हो जाते हैं जड़ से। तो आप सोच सकते हैं कि चीनी कितना रिफाइंड शुगर होती है, कितनी ख़तरनाक होती है। तो आपको डाइजेशन सिस्टम को ही पूरा ध्वस्त कर देती है। अगर आप फिर कहेंगे हम क्या करें मीठे में खाएँ तो मीठे में आप यूज़ कर सकते हैं गुड़ का सेवन। हाँ लेकिन कम ही यूज़ करना है मीठा। अगर आपको वाइट पेज सफ़ेद दाग हो चुका है तो मीठा आपको लेना ही नहीं है बिल्कुल। हाँ उसकी जगह पे एक काम मैं आपको बता रहा हूँ, खजूर जो आता है, वो आप करिए। बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा करता है और खजूर एक ये भी काम करता है जिनके सफ़ेद दाग वाइट पैच ल्यूकोडर्मा बढ़ रहा है, वो खजूर को शाम को भिगो कर रख दें और सुबह उसी को चबा चबा कर खा लें और एक घंटे तक कुछ ना खाएँ। आपके सफ़ेद दाग तेज़ी से ठीक होना शुरू हो जाएँगे और ख़ासकर अगर बढ़ रहे हैं तो वो बंद हो जाएँगे। इसके बाद दोस्तों आपको बासी और दूषित भोजन करने से बिल्कुल परहेज करना है। हाँ दोस्तों, बासी भोजन जैसे शाम को बना है और सुबह नहीं करना है बिल्कुल भी। हमको आपको नॉन वेज मीट, मछली, अंडा ये सब बंद कर देना है हमेशा के लिए जब तक आप ठीक नहीं हो जाते पूरी तरह। उसके बाद आपको शरीर में तांबे, आठवां नंबर दोस्तों है, शरीर में तांबे के तत्व की कमी के कारण। हाँ दोस्तों, शरीर में जो है तांबे के तत्व की कमी हो जाती है, इसको कैसे पूरा करेंगे? इसके लिए आपको पी, पीतल का तांबे का लोटा, पीतल का नहीं दोस्तों, तांबे का लोटा लेकर आना है। मार्केट से कम से कम एक लीटर वाला जग मिल जाता है, उसमें शाम को रख देना है छः बजे, फिर सुबह उसी को पानी को पीना। और क्या करना दोस्तों, तांबे के जग को कहाँ पे रखना है ये ध्यान देना है बिल्कुल कि आपको लकड़ी के उस पर रखना है। हाँ दोस्तों, ये आपके पानी को बिल्कुल निर्मल शुद्ध अमृत कर देगा और आपकी सभी तरह की बीमारियों को ठीक कर देगा और आपका इम्यूनो सिस्टम बहुत बूस्ट कर देगा। दोस्तों इसके बाद रिफाइंड ऑयल भी आपको बिल्कुल यूज नहीं करता किसी कीमत पर, क्योंकि रिफाइंड ऑयल भी बहुत नुकसान करता है, बहुत ज़्यादा। तो फिर आप खाएंगे क्या? आपको शुद्ध प्योर सरसों का ऑयल ही खाना है, मार्केट का कोई भी नहीं लेना है। चाहे कितनी भी अच्छी कंपनी बोले कि ये शुद्ध है, लेकिन आपको सरसों लेनी है, उसको बनवाना या किसी को भी बनवाने के लिए दे दीजिए सरसों खरीद कर, वो बना के आपको प्योर शुद्ध तेल देगा, वही यूज करिए। अगर आप हंड्रेड परसेंट जल्दी से जल्दी ठीक होना चाहते हैं, ये उपाय अगर आप करेंगे सिर्फ तीन महीने में आपको फ़ायदा मिल जाएगा। और अगर आप बिल्कुल ठीक होना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल से अभी वीडियो के नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा लीजिएगा और बेल आइकन घंटी की बटन को उसको भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको हमारा आने वाला हर नया वीडियो मिल जाएगा। और आप लोगों के लिए मैं एक बहुत ज़बरदस्त वीडियो लेके आने वाला हूँ शिव जी का, तो उसको आप ज़रूर आजमाइएगा और ये तो आपको करना ही करना है। Thank you दोस्तों, आप सदा स्वस्थ रहे। ओम नमः शिवाय।